आप सभी का HOME SCIENCE CLASSES में स्वागत है। आज का हमारा नेक्स्ट टॉपिक है दहेज के बारे में हम पढ़ेंगे। दहेज क्या होता है, इसके कारण और इसको रोकने के लिए कौन-कौन से कानून बनाए गए हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दहेज प्रथा, तो वर्तमान समय में दहेज एक गंभीर समस्या बनी हुई है, जिसके कारण माता-पिता के लिए लड़कियों का विवाह एक अभिशाप बन गया। मतलब जल्दी शादी नहीं होती, अगर किसी के पास दहेज नहीं है तो उसकी लड़की की शादी नहीं होती। दहेज उस धन या संपत्ति को कहते हैं जो विवाह के समय कन्या पक्ष द्वारा वर पक्ष को दिया जाता है। तो कुछ ऐसा अमाउंट, कुछ पैसे हो सकते हैं और सामान होता है, ठीक है, सामान दिए जाते हैं। लड़की, लड़की जो पक्ष होता है वो लड़के पक्ष को दिया जाता है। कभी-कभी पैसे और सामान दोनों दिए जाते हैं लड़के पक्ष को, तभी आ, क्या होता है, तभी शादी होती है। यही जो पैसे और सामान है यही क्या कहलाता है, दहेज, ठीक है। और दहेज व धन संपत्ति जो विवाह के अवसर पर लड़की के माता-पिता या अन्य निकट संबंधियों द्वारा दी जाती है, ठीक है। जैसे कि उसके माता-पिता तो देते हैं, साथ में उनके जो संबंधी है वो भी गिफ्ट ला के देते हैं, तो वो सब क्या है, दहेज है, ठीक है। आ, इसके लिए क्या हुआ, दहेज निरोधक अधिनियम 1961 के अनुसार दहेज का अर्थ कोई ऐसा संपत्ति या मूल्यवान निधि नहीं है, निधि है, मूल्यवान निधि है जिसे विवाह करने वाले दोनों पक्षों में से एक पक्ष ने दूसरे पक्ष को अथवा विवाह में भाग लेने वाले दोनों पक्षों में से किसी एक पक्ष के माता-पिता या किसी अन्य व्यक्ति ने किसी दूसरे पक्ष अथवा उसके किसी व्यक्ति को विवाह के समय, विवाह के पहले या विवाह के बाद विवाह की आवश्यक शर्त के रूप में दी हो। मतलब देखें, एक पक्ष जो बेटी पक्ष होता है, ठीक है, बेटी पक्ष और एक बेटा पक्ष होता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, जब शादी की बात चलती है तो बेटा पक्ष से डिमांड की जाती है कि हमें कार चाहिए, ठीक है, कार चाहिए, पैसे चाहिए, सामान चाहिए, ठीक है। या फिर बेटा पक्ष के किसी और रिश्तेदार के तरफ से बेटी पक्ष को कहा जाता है कि हाँ इनका ये डिमांड है, ये पैसे चाहिए। तो ये सब क्या जो डिमांड होता है, जो अपने बेटी पक्ष अपनी खुशी से ना दे के उन वो जो मांग रहे बेटा पक्ष उनकी खुशी से जो देते हैं वो क्या होता है, दहेज कहलाता है, ठीक है। दहेज के कारणों की बात करें तो दहेज क्या जीवन साथी चुनने का सीमित क्षेत्र। जब कन्या का विवाह अपने ही वर्ण, जाति या उपजाति से करना होता है तो विवाह का दायरा बहुत सीमित हो जाता है और योग्य वर के लिए दहेज देना आवश्यक हो जाता है। जब वो अपने ही सीम, उनके पास क्षेत्र ही बहुत ही सीमित है, अगर असीमित होता तो कहीं भी कर लेते शादी, लेकिन उनको अपनी जाति उपजाति में करना होता है तो क्या होता है, तो फिर वहाँ पर दहेज देकर ही शादी होगी। वो लड़की अगर किसी और क्षेत्र में जाकर शादी करे तो दहेज की आवश्यकता नहीं होगी, लेकिन सीमित कम होने के कारण दहेज देखकर ही शादी हो पाती है। फिर आता हमारा बाल विवाह। बाल विवाह के कारण वर वधू का चुनाव उनके माता पिता द्वारा किया जाता है और वह अपने लाभ के लिए दहेज की मांग करते हैं। जब छोटे बच्चों की आपस में शादी कर दी जाती है, अगर उनकी कोई लाभ होती है तो वो एक दूसरे से मांग लेते हैं, कोई प्रॉपर्टी मांग लेता है, कुछ चीज़ें मांग लेती है, तो इसमें बाल विवाह में भी दहेज चलता है। फिर आता हमारा विवाह की अनिवार्यता। हिंदू में कन्या का विवाह अनिवार्य माना गया है। इसका लाभ उठाकर वह वर पक्ष के लोग आधिकारिक दहेज की मांग करते हैं। तो जो हिंदू विवाह है उसमें कन्या का विवाह अनिवार्य माना गया है, इसलिए लड़कियों की शादी जब करनी होती है, ठीक है, हिंदू में, तो वर पक्ष जो होता है ना वो बहुत दहेज माँगता है, तभी लड़की की शादी होगी। अगर कोई एज उसकी ज़्यादा है तो या किसी कुछ भी प्रॉब्लम है तो लड़की पक्ष क्या करता है, ज़्यादा सा दहेज देकर उस लड़की की शादी कर देते हैं। फिर आता क्या कारण है, कुलीन विवाह। कुलीन विवाह के कारण उच्च कुलों के लड़कों की मांग बढ़ जाती है और उन्हें प्राप्त करने के लिए कन्या पक्ष को दहेज देना पड़ता है। जब देखते हैं कि अच्छे कुल का, अच्छे खानदान का लड़का है, अच्छा पैसे वाला है, तो लड़की पक्ष क्या करता है, ज़्यादा से ज़्यादा उसको दहेज देता है कि लड़की हमारी लड़की से शादी कर लो, तो ये भी लालच देकर इसका दहेज दिया जाता है। फिर आता है शिक्षा एवं सामाजिक प्रतिष्ठा। तो आजकल क्या हो गया है कि हाँ, ज़्यादा दहेज मतलब अच्छा प्रतिष्ठान है हमारा, ठीक है, और हमारा हम पैसे वाले हैं, हम बहुत ही सामाजिक उच्च सामाजिक वर्ग से आते हैं, तो दहेज ये भी दिखावा के लिए भी लोग देते हैं। धन का महत्व, वर्तमान में धन का महत्व बढ़ गया है और इसके द्वारा व्यक्ति की सामाजिक प्रतिष्ठा निर्धारित होती है। जिस व्यक्ति को अधिक दहेज प्राप्त होता है उसकी प्रतिष्ठा भी बढ़ जाती है। अगर लड़की पक्ष ज़्यादा दहेज दे रहा है, ठीक है, अगर ज़्यादा दहेज दे रहा है तो लड़का वाला जो होगा तो उनका और समाज में स्टेटस बढ़ जाएगा कि हाँ ये लड़का बहुत अच्छा है, उसको इतना सारा दहेज मिल गया, तो ये प्रतिष्ठा को भी वो दर्शाता है दहेज। महँगी शिक्षा, वर्तमान में उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए काफ़ी धन खर्च करना पड़ता है, जिसे जुटाने के लिए वर पक्ष के लोग दहेज की मांग करते हैं। अगर लड़का है, ठीक है, जो वर है, अगर उसको ऊँची शिक्षा लेनी है तो वो क्या करता है, शादी करके दहेज लेके ऊँची शिक्षा प्राप्त करता है, ठीक है। प्रदर्शन एवं झूठी प्रतिष्ठा, तो दिखावा भी करते हैं दहेज लेकर देते समय कि हाँ हमें इतना दहेज मिल रहा है, और या लड़की पक्ष से हाँ हम इतना दहेज दे रहे हैं। और क्या था, गतिशीलता में वृद्धि, वर्तमान समय में यातायात के साधनों की उन्नति एवं विकास हुआ है, नगरीकरण और औद्योगिकरण बढ़ा है। परिणाम स्वरूप क्या हुआ, जाति एवं उपजाति की गतिशीलता में हुई है, तो इसी कारण क्या होता है, इसमें दहेज प्रथा को ज़्यादा बढ़ावा मिलता है, ठीक है।
सामाजिक प्रथा, तो एक सामाजिक प्रथा जो बहुत टाइम से चला आ रहा है तो उसको एक प्रथा मानकर, ठीक है, उसको चलन में है कि हाँ दहेज एक सामाजिक प्रथा बहुत प्राचीन समय से चला आ रहा है। दुष्चक्र, ठीक है, दहेज एक दुष्चक्र जो जिन लोगों ने अपनी लड़कियों के लिए दहेज दिया है, हाँ तो क्या होता है जब कोई लड़की की शादी करके लड़की पक्ष दहेज देता है, ठीक है, वो दहेज दे दिया, तो फिर जब उसका लड़का है उसकी शादी करते हैं तो वो दहेज लेते हैं, क्योंकि लड़की में उन्होंने दिया है तो वो सोचते हैं हमने दिया तो हम लेंगे भी, तो ये चक्र ऐसे ही चलता रहता है। अब बात करें दहेज प्रथा के दुष्परिणाम के बारे में, तो बालिका वध, ठीक है, तो क्या करते हैं कि जब देखते हैं कि लड़की होने वाली है, ठीक है, तो क्या करते हैं वो उसको मार देते हैं, लड़की को मार देते हैं, ना लड़की होगी ना हम दहेज देंगे। तो दहेज के कारण, उसका चिंता के कारण लड़की का वध कर देते हैं, उसे मार देते हैं। पारिवारिक विघटन, कम दहेज देने पर कन्या को ससुराल में अनेक प्रकार के कष्ट दिए जाते हैं, उसको बहुत सारे उसके साथ घरेलू हिंसा होता है अगर वो उसको अच्छा सा दहेज नहीं मिलता या फिर शादी के बाद और पैसे डिमांड करते हैं, तो ये भी रीज़न है। हत्या एवं आत्महत्या, जिन लड़कियों को अधिक दहेज नहीं दिया जाता तो ससुराल में क्या होता है उसको सम्मान नहीं मिलता, सम्मान नहीं मिलता, उसको प्रताड़ना मिलती है, उसको मारपीट, गाली गलौज, यहाँ तक कि उसको जला कर भी मार दिया जाता। बहुत सारे केस ऐसे मिलते हैं जिसमें उसको जला के मार, मार दिया जाता है, ठीक है। फिर आता है ऋणग्रस्तता, दहेज देने के लिए कन्या के पिता को रुपए उधार लेना पड़ता है या अपनी ज़मीन पर जेवरात मकान को गिरवी उन लोग रख देते हैं। गिरवी रख कर ही वो क्या करते हैं, वो बेटी की शादी करने के लिए दहेज देते हैं। तो ये सारे देखने को मिलता है, इसके दहेज के परिणाम है जो। निम्न जीवन स्तर, कन्या के दहेज जुटाने के लिए परिवार पूरा उसको सब कुछ दे देता है, उसके पास कुछ भी नहीं बचता, वो गरीब हो जाता है। फिर बहुपत्नी विवाह, दहेज प्राप्त करने के लिए वो क्या करते हैं, कई शादियाँ कर लेते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा दहेज मिले। फिर आता बेमेल विवाह, कभी-कभी क्या होता है लड़की में कुछ ऐसी अपंग हो या कुछ भी ऐसे उसमें हो, दोष हो, तो क्या करते हैं लड़के इसको जब उसको दोष होता है तो वो दहेज ज़्यादा देते हैं लड़कों वाले के, तो उसी लालच में क्या होता है लड़के वाले दहेज के लालच में क्या करते हैं उस दोषपूर्ण कन्या से शादी कर लेते हैं, तो ये एक बेमेल विवाह हो जाता है। फिर आता है विवाह की समाप्ति, जब दहेज का अभाव हो जाता है या फिर किसी कारण उसको दहेज ज़्यादा नहीं मिलता तो उन लोग क्या करते हैं, छोड़ देते हैं या फिर शादी नहीं होती, तो ये सारे रीज़न होते हैं दहेज के। फिर आता अनैतिकता। दहेज के अभाव में कई लड़कियों को देर तक विवाह नहीं हो पाता और वे अपनी यौन इच्छाओं की पूर्ति अनैतिक तरीकों से करती है। हाँ, तो ये भी रीज़न होता है। अपराध को प्रोत्साहन, दहेज जुटाने के लिए कई अपराध भी किए जाते हैं, रिश्वत लेना, चोरी, गबन। तो जब दहेज इकट्ठा करने के लिए उन लोग चोरी, भ्रष्टाचार ये सभी करते हैं कि पैसा इकट्ठा हो तभी हम दहेज देंगे, तभी अच्छे घर में शादी होगी। मानसिक बीमारियाँ, और दहेज के लिए उनको टेंशन होता है तो मानसिक बीमारियाँ हो जाती हैं, स्त्रियों की निम्न स्थिति हो जाती है, दहेज ज़्यादा नहीं मिलता तो उसके जो ससुराल में उसको इज्जत कम मिलती है। ये सभी रीज़न है। और दहेज प्रथा के लाभ, तो कुछ थोड़े बहुत लाभ हैं जो कुरूप कन्याओं का भी विवाह हो जाता है ज़्यादा दहेज दे के, लेकिन इस लाभ के बारे में हम बात नहीं करेंगे क्योंकि दहेज बिल्कुल नहीं देना चाहिए, ना लेना चाहिए ना देना चाहिए, ठीक है। और दहेज प्रथा को समाप्त करने के हेतु कुछ सुझाव दिए गए हैं। इसके लिए अगर हम कैसे समाप्त कर सकते हैं, आप ही सोचिए, अगर स्त्री शिक्षा दी जाए तो वो शिक्षा क्या होगी, वो जब स्त्री शिक्षित होगी तो पूरा परिवार शिक्षित होगा और वो दहेज ना लेगा ना देगा, ठीक है। फिर आता है जीवन साथी के चुनाव की स्वतंत्रता होगी। अगर वो स्वतंत्र होगी तो कहीं भी उसके पास क्षेत्र क्या हो जाएंगे, ज़्यादा हो जाएंगे, तो उसमें दहेज लेने देने की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। फिर आता है प्रेम विवाह। प्रेम विवाह में क्या होता है, इस इसमें कोई भी दहेज की डिमांड नहीं होती, बस क्या होता है दोनों की रजामंदी से शादी हो जाती है। फिर आता है अंतरजातीय विवाह। अंतरजातीय विवाह की छूट होने पर विवाह का दायरा विस्तृत होगा, ठीक है, तभी दहेज प्रथा समाप्त होगा। ये सारे आप अगर अपनाएंगे तो दहेज को समाप्त कर सकते हैं। लड़कों को स्वावलंबी बनाया जाए, जब वो खुद ही स्वावलंबी होगा, आत्मसम्मानी होगा, तो क्या होगा, वो दहेज नहीं लेगा, नहीं लेगा, अपने बलबूते क्या करेगा, पूरा काम करेगा, सभी चीज़ों की पूर्ति करेगा, दहेज के भरोसे नहीं बैठेगा। स्वस्थ जनमत, दहेज विरोधी जनमत तैयार करना चाहिए जो दहेज को लेना और देना दोनों को गलत मानता हो। दहे, जो दहेज विरोधी कानून है उनको आ, क्या है, अच्छे से निर्माण किए, जो निर्माण तो बहुत हुए हैं, ठीक है, जैसे दहेज निरोधक अधिनियम 1961, ठीक है, लागू हुआ है, परंतु यह अधिनियम अपनी कई कमियों के कारण दहेज प्रथा को कम करने में असल सफल रहा है। वर्तमान में इस अधिनियम को संशोधित कर इसे कठोर बना दिया गया। तो कानून जो है वो कठोर हो, कठोर होने के साथ साथ उसको निगरानी करते रहना चाहिए, उस पर कड़ी एक्शन लेना चाहिए। अगर कोई भी ऐसा दहेज की समस्या आती है, ठीक है, उस पर कानून व्यवस्था जल्द से जल्द उस पर कार्रवाई होनी चाहिए, ठीक है, बस बनाने से नहीं होगा। फिर आता है युवा आंदोलन। इसके लिए एक आंदोलन, युवा आंदोलन, जो भी युवा वर्ग है वो अपनी शादी में दहेज लेगा और ना देगा, ठीक है, ये होना चाहिए। अब देखिए जो इम्पोर्टेंट है एग्जाम के लिए, यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। दहेज निरोधक अधिनियम 1961, ठीक है, हिंदू समाज में दहेज की भीषण समस्या को हल करने के लिए भारतीय संसद में मई 1961 में कब हुआ था, दहेज निरोध अधिनियम पारित किया गया था, ठीक है। इसकी विशेषताएं क्या है? विवाह के पहले या बाद में विवाह की एक शर्त के रूप में एक पक्ष या व्यक्ति द्वारा दूसरे पक्ष को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप में से दी गई कोई भी संपत्ति या मूल्यवान वस्तु दहेज कहलाएगी। कुछ भी आप दे रहे हैं वो दहेज कहलाएगा। विवाह के अवसर पर दी जाने वाली भेंट या उपहार को दहेज नहीं माना जाएगा। कोई वहाँ शादी में आ रहा जो गिफ्ट लेके आ रहा वो दहेज नहीं मानेंगे, ठीक है। दहेज लेने व देने वाले इस कार्य में मदद करने वाले व्यक्ति को छः माह की जेल व पाँच हजार रुपये का दंड दिया जा सकता है, ठीक है। मदद अगर कोई कर रहा है कुछ पैसा दे के तो उसमें भी पाँच हजार का दंड होगा या फिर छः माह की जेल होगी या फिर दोनों हो सकता है। फिर दहेज लेने व देने संबंधी किया गया कोई भी समझौता गैर कानूनी होगा। विवाह में भेंट दी गई वस्तुओं पर कन्या का अधिकार होगा। जो भी विवाह में भेंट मिल रहा वो कन्या का अधिकार होगा और किसी का नहीं। धारा सात के अनुसार दहेज संबंधी अपराध की सुनवाई प्रथम श्रेणी का मजिस्ट्रेट भी कर सकता है और ऐसी शिकायत लिखित रूप में एक वर्ष के अंदर ही दी जानी चाहिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, ये पूरा हमारा कंप्लीट हो गया है, ठीक है। और अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। और ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर दे दिया जाएगा, आप वहाँ से इसका डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं, ठीक है।